चलिए आज बात करते हैं एक और सेट ऑफ Confusing Words की। Already versus already. Same pronunciation है already एंड ऑलरेडी, लेकिन हाँ ऑलरेडी जो है वो दो शब्द हैं। पहले बात ऑलरेडी की। ऑलरेडी एक adverb है। इसका सिंपल से मतलब है पहले से ही, यानी कि कोई भी काम जो आपने पहले से ही कर लिया हो उसे कहते हैं already. Example, I ate already, यानी मैंने पहले से ही खा लिया। दूसरा example, I already have a gym membership, meaning मेरे पास पहले से ही gym मेंबरशिप है। सिंपल। चलिए ऑलरेडी की तरफ चलते हैं। ये दो शब्द हैं और एक्चुअली ये जो हाइफन है यहाँ नहीं यूज होगा। social media में हाइफन के साथ ऑलरेडी यूज किया जा रहा है और उसका मीनिंग फर्स्ट वाले ऑलरेडी की तरह लिया जा रहा है, जो कि गलत है। ऑलरेडी का मतलब सब तैयार, या फिर English में कहें तो ऑल सेट, ऑल प्रिपेयर्ड और नॉट। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। They are all ready for the show, मतलब वो सभी शो के लिए तैयार हैं। एक और एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल अगर आप नाइन्टीज किड है ना तो आपने सुना होगा। आर यू ऑल रेडी? अक्सर डीजेज ये चिल्लाते हुए पाए जाते हैं, यानी कि क्या आप सब तैयार हैं? और डीजे इसलिए पूछते हैं क्योंकि उनको अगला गाना प्ले करना होता है। So that's the difference between already and already.